मांडू पर्यटन स्थल के पास जावरी गांव के लोग जान जोखिम में डालकर पानी ला रहे हैं। गांव के लोग पानी की बूंद बूंद के लिए तरस रहे हैं। शेर की गुफा से पानी ला रहे हैं। इस गुफा में पानी पीने के लिए दिन में कई बार शेर भी आता है। गर्मी के मौसम में बूंद बूंद पानी के लिए दर दर भटकना पड़ता है। ये बातें सिर्फ आपने सुनी ही होंगी, लेकिन मांडू के पास जावरी गांव में लोग पानी की बूंद बूंद के लिए जान की बाजी लगा रहे हैं। गांववासी शेर की गुफा से पानी ला रहे हैं। विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल मांडू अब जल संकट से जूझ रहा है। सूरजबाई ने कहा कि मांडू के नगर परिषद के अंतर्गत आने वाले जावरी गांव में जल संकट गहराता नजर आ रहा है और पूरा गांव इससे त्रस्त है। यह स्थिति आज और कल की ही नहीं बल्कि बरसों पुरानी है। पानी की पूर्ति भी ऐसे दुर्गम और पहाड़ी रास्तों से होकर करना पड़ती है जहां पर तेंदुए अपनी प्यास बुझाने के लिए आते हैं। 400 की आबादी वाले जावरी गांव की हकीकत यह है कि यहां की महिलाएं, बच्चे, पुरुष सारे काम धंधे छोड़कर सिर्फ पानी की चंद बूंदों के लिए संघर्ष कर रहे हैं।
पानी खत्म हमारे पास सूखी गया, पानी दूर पड़ता है हमको, दो तीन किलोमीटर केटली से लाना पड़ता है, मोटरसाइकिल से लाना पड़ता है। इधर खाई में जाना पड़ता है तो हमको चरू से पानी भरना पड़ता है, छोटा छोटा बच्चा को छोड़ के, और टाइम भी लगता है पानी में। अब तो ये है, यही छुप जाएगी, खड्डा भी छुप जाएगी। कोई बड़ा बड़ा नेता होता है तो कोई होना नहीं हमारी, कोई पानी नहीं लाता है यहाँ पे। नगर पंचायत देती थी तो वो भी नहीं दे रहे अब तो। बहुत दिक्कत, कोई बड़ा बड़ा नेता हो, हम बोला तो हमारी सुनवाई कोई नहीं करता। वो इतना है, क्या करूँ। मांडो में बड़ा बड़ा अधिकारी आओ, देख कर निकल जाए महल उनको, पर हमारा गरीब लोग उनको नहीं देखते कि क्या दिक्कत है इधर। जावरी में कहीं पीने आए नहीं, टंकी चार पाँच साल से बनी बनी रही पर उसमें पानी नहीं डाल रहा, अभी तक चालू नहीं करी।
कालू गिरवाल ने बताया कि सुबह पाँच बजे से छोटे-छोटे बच्चों के साथ पानी भरने के लिए जाते हैं। लोग गांव से दो से तीन किलोमीटर की दूरी पर पैदल चलकर पहाड़ी और पथरीले रास्ते को पार करके पानी लाते हैं। रास्ता पथरीला और पहाड़ों से होकर गुजरता है, जहां से झीरी से पानी गड्ढे में भरता है और पानी को लोटे या जग से अपने बर्तन में हम लोग भर कर लाते हैं। वापस उतनी ही दूरी दुर्गम रास्तों से तय करके अपने घर पहुंचते हैं। इसके लिए भी इन सभी को अपनी बारी आने का काफी देर तक इंतजार करना पड़ता है। काम धंधा सब छोड़कर पानी के लिए यहाँ सभी लोग परेशान हो रहे हैं।
क्या आपको?
सर समस्या ये है पानी की, तो पानी इतनी एक डेढ़ किलोमीटर दूर से ले जाना पड़ता है और पानी भी बेकार हो गया है, अभी गंदा पानी, और यहाँ आके लाइन में लगना पड़ता है, पानी भरते हैं, उसके बाद नौ दस बज जाते हैं हमको घर जाते जाते, सुबह चार बजे से आते हैं तो, तो उसके बाद यहाँ रात में आते हैं तो शेर वगैरह भी आता है तो शेर को भी भगाते हैं यहाँ से, और अगर अकेले तो आ नहीं सकते, तीन चार आते हैं साथ में, और बैठना पड़ता है यहाँ एक घंटा डेढ़ घंटा दो घंटा लाइन में लगना पड़ता है, और पूरी परेशानी हमारी दूर कोई कर ही नहीं पा रहा है, बहुत शिकायत भी कर चुके हैं हम।
घर से कितनी दूर है ये?
ये करीब एक डेढ़ किलोमीटर दूर है सर हमको यहाँ पूरी खाई में उतरना पड़ता है।
और सुना है यहाँ चीते भी बहुत होंगे जंगल में, उनसे भी आपको खतरा होगा उनसे।
सर आते सर आते हैं ना कहीं कितनी बार तो हमने भगाया उसको, उसके बाद पानी भर के ले जाते हैं। चीते उन पे खड़े रहते हैं या पानी पीने के लिए वो भी यहीं आते हैं। दूसरा
उन्होंने आज तक आप पे हमला वगैरह ऐसी कुछ चीज़ नहीं नहीं की?
सर अभी तक तो नहीं की, लेकिन भरोसा नहीं कब कर दे, ये तो अभी कह नहीं सकते।
और आपने कोई सरकारी विभाग में शिकायत की या कोई अधिकारी या कोई नेता को भी शिकायत की क्या अभी?
सर शिकायत तो करी थी नगर पंचायत में, शिकायत हमारा नगर पंचायत लगता है मांडव में, तो वहाँ नगर पंचायत में शिकायत करी तो अभी तक नहीं टैंकर भिजवाया, नहीं पानी की कोई व्यवस्था करी दूसरी भी। बहुत परेशान है सर हम यहाँ।
कलाबाई ने कहा कि पानी भी साफ सुथरा नहीं बल्कि मटमैला पानी पीकर कई बार घर के बच्चे और बुजुर्ग भी बीमार पड़ चुके हैं। यहाँ तेंदुए भी इसी गड्ढे पर पानी पीने के लिए आते हैं। कई बार तेंदुए से इनका सामना भी हुआ। ऐसे भय के माहौल में महिलाएं पानी भरती है, पुरुष रखवाली करते हैं। पानी के लिए पूरी जिंदगी को खतरे में डाला जा रहा है। यह सिलसिला लगभग पूरी गर्मी भर चलता है। नगर परिषद मांडव में पानी के लिए लाखों रुपए का बजट आता है। इसके नाम पर नगर पालिका सिर्फ पानी के टैंकर चलाती है, किंतु इस बार ग्रामीणों को टैंकर भी नसीब नहीं हुए। इसके साथ ही कई सालों से गांव में पानी की टंकी बनकर तैयार है, जिससे यह ग्रामीण आस लगाए बैठे हैं कि इस टंकी में पानी आए और घर तक पहुंचे।
हाँ तो यार दिक्कत है पानी की, दूसरी हमारी अवस्था ऐसी है पानी की। पहाड़ में से पानी ले जा रिया न पी रिया न गंदा पानी पी पी के बीमार भी हो रिया सुधरी भी नहीं रिया।
कितना किलोमीटर दूर से आओ पानी लेने तुम?
अभी बेटा रेत में कहीं गया तीन किलोमीटर तो हो गया रेत रेत इतनी दूर से आवा पानी भर के ले जावा। गाय बैल को घर पे पियाड़ा ले जा ले जा के।
और यहाँ कोई जानवर वानवर भी आता होगा कितनी बजे तुम
जानवर आवे ना अब थोड़ी देर से यहाँ जानवर आई जाएगा शेर आई जाएगा। शेर आई जाएगा तो दो चार मिल के आवे न पानी भर के ले जाओ।
कितनी बजे आई जाओ तुम ये पानी भरने?
इसको यहाँ हम पाँच छः बजे तक तो पानी भरा न फिर पाचा छः बजे पाचा चालू। रात को दिन उगते उगते पाचा पानी भरने लगी जाओ।
मांडू में पूरे देश ही नहीं बल्कि विदेशों से भी बड़ी संख्या में पर्यटक यहां पहुंचते हैं। हर साल देश के कई बड़े-बड़े नेता मांडू घूमने के लिए आते हैं, किंतु किसी की नजर इन आदिवासियों पर नहीं पड़ती कि यह आज भी पीने के पानी के लिए तरस रहे हैं। Bureau report, MP news, Dhar.